नमस्कार दोस्तों, fitter गुरुजी में आपका स्वागत है। हमारे बैच शून्य से शिखर तक में फिटर थ्योरी प्रथम वर्ष के पार्ट 20 में आज हम ग्राइंडर से संबंधित महत्वपूर्ण 30 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, प्राकृतिक अब्रेसिव कौन से नहीं है? अब्रेसिव होते हैं जो ग्राइंडिंग व्हील बनाए जाते हैं जिनके द्वारा वो अब्रेसिव कहलाते हैं। अब्रेसिव तथा बॉन्ड को आपस में जोड़ के ग्राइंडर व्हील बनाए जाते हैं। तो अब्रेसिव दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक व कृत्रिम। तो हमें बताना है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से प्राकृतिक अब्रेसिव कौन सा नहीं है। ऑप्शन हमारे पास एमरी, सिलिकॉन कार्बाइड, कोरंडम, बालू। तो एमरी, कोरंडम तथा बालू ये सभी प्राकृतिक एब्रेसिव हैं हमारे। इसके अलावा जो सिलिकॉन कार्बाइड है वो कृत्रिम एब्रेसिव हमारा। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सिलिकॉन कार्बाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम एब्रेसिव कौन से होते हैं? तो प्राकृतिक पहले हमने बताया, अब बताना है कि हमें कृत्रिम एब्रेसिव कौन से होते हैं। ऑप्शन है एल्युमिनियम ऑक्साइड, सिलिकॉन कार्बाइड, एमरी, उपरोक्त ए एवं बी। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड व सिलिकॉन कार्बाइड दोनों ही कृत्रिम एब्रेसिव होते हैं। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिलिकॉन कार्बाइड की क्या विशेषता है? जो सिलिकॉन कार्बाइड एब्रेसिव होता है कृत्रिम, उसकी क्या विशेषता होती है? सख्त एवं भंगुर, नरम एवं चिम्मड़, अत्यंत कठोर, उपरोक्त में से कोई नहीं। DRDO मशीनिस्ट में तथा SIAL में पूछा हुआ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो सिलिकॉन कार्बाइड होता है वह सख्त एवं भंगुर होता है। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सख्त एवं भंगुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समांतर या टेपर बेलनाकार जॉब को किस ग्राइंडर द्वारा ग्राइंड किया जाता है? जो समांतर या टेपर बेलनाकार जॉब होते हैं उनको कौन से ग्राइंडर के द्वारा ग्राइंड किया जाता है? Pedestal grinder, flexible grinder, cylindrical grinder या सेंटरलेस ग्राइंडर। तो समांतर या टेपर बेलनाकार जॉब को हम सिलेंड्रिकल ग्राइंडर से फिनिश करते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सिलेंड्रिकल ग्राइंडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्रेसिव कणों को ग्राइंडिंग व्हील में किसकी सहायता से डाला जाता है? जो अब्रेसिव कण होते हैं हमारे, उनको ग्राइंडिंग व्हील बनाते समय डालने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? सिलिका द्वारा, चीनी मिट्टी द्वारा, बॉन्ड के द्वारा, उपरोक्त सभी। तो अब्रेसिव कण को ग्राइंडिंग व्हील में डालने के लिए हम बॉन्ड का प्रयोग करते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, बॉन्ड के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्हील में ए एवं जेड ग्रेड से क्या समझते हो? एक व्हील होता है उसमें ए तथा जेड ग्रेड होते हैं, उससे हम क्या समझते हैं? ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2013 में पूछा हुआ है। ऑप्शन हमारे पास ए ग्रेड सबसे नरम होता है, बी है जेड ग्रेड सबसे कठोर होता है, सी उपरोक्त दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो व्हील का ग्रेड होता है वह ए से जेड तक का होता है, जिसमें ए ग्रेड का व्हील सबसे नरम होता है तथा जेड ग्रेड का व्हील सबसे कठोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हील में प्रयुक्त एब्रेसिव कणों को बॉन्ड द्वारा पकड़े रहने की शक्ति को क्या कहते हैं? व्हील होता है उसके अंदर जो एब्रेसिव कण होते हैं उनको बॉन्ड पकड़े रखता है, बांध के रखता है एब्रेसिव कणों को बॉन्ड, उसकी पकड़े रखने की शक्ति को हम क्या कहते हैं? ग्रिट, बॉन्ड, ग्रेड या स्ट्रक्चर। तो जो अब्रेसिव कणों को बॉन्ड पकड़े रखता है उस शक्ति को हम ग्रेड कहते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घिसाई पहिए की कठोरता निम्न द्वारा विनिर्दिष्ट की जाती है। जो घिसाई पहिया होता है, ग्राइंडिंग व्हील होता है, उसकी कठोरता को हम किसके द्वारा विनिर्दिष्ट करते हैं? बी एच एन के द्वारा, वर्गमाला अक्षर के द्वारा, एल पी एन के द्वारा या खोज परीक्षण के द्वारा। तो ग्राइंडिंग व्हील की कठोरता को हम वर्गमाला के अक्षरों के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, वर्गमाला के अक्षर ए से लेके जेड तक। DMRC मेंटेनर में पूछा हुआ है 2014 के अंदर। इसके अंदर जितने भी क्वेश्चन हैं किसी ना किसी कंपटीशन एग्जाम के लिए पूछे हुए हैं। सभी क्वेश्चन आईटीआई वह कंपटीशन एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार ग्रेन साइज 46 किस ग्रुप के अंतर्गत आता है? भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार जो ग्रेन साइज है वो जो नंबरों से प्रदर्शित किया जाता है उसमें जो 46 नंबर है ग्रुप वो किसके अंतर्गत आता है? कोर्स के अंदर, मीडियम के अंदर या फाइन, वेरी फाइन के अंदर? तो जो 46 नंबर है वो मीडियम के अंदर आता है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपघर्षण पहिए का कण माप किसी संख्या में सूचित होता है। जो अपघर्षण पहिया होता है उसके कण का माप किसी संख्या से सूचित किया जाता है। कण माप के किस परिसर को अति सूक्ष्म कहा जाता है? जो कण माप का परिसर होता है उसमें कौन सा कण माप अति सूक्ष्म कहा जाता है? ऑप्शन है 10 से 20, 30 से 60, 220 से 600, 80 से 180। तो अति सूक्ष्म के लिए हमारा जो माप हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा 220 से 600। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। इसके अलावा 10 से 20 है ये हमारा कोर्स के लिए है, 30 से 60 है ये हमारा मध्यम के लिए है, तथा 80 से 180 हमारा फाइन के लिए है, तथा 220 से 600 वेरी फाइन अति सूक्ष्म के लिए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेजिनाइट बॉन्ड के लिए कौन सा रीतिगत चिन्ह प्रयोग किया जाता है? जो रेजिनाइट बॉन्ड होता है उसके लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग किया जाता है? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है भाई, वी, आर, बी या ई। तो रेजिनाइट बॉन्ड के लिए बी अक्षर प्रदर्शित किया जाता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर्षण चक्कर अंकन में ए छप्पन के फाइव बी पिचहत्तर में छप्पन को अंकित करता है। जो घर्षण चक्कर होता है उसमें ये संकेत चिन्ह होते हैं जिसमें छप्पन क्या प्रदर्शित करता है? अपघर्षक का प्रकार, ग्रेड, संरचना या ग्रिट का आकार। तो छप्पन प्रदर्शित करता है ग्रेड को। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी शान चक्कर में ग्रेड खाली स्थान को सूचित करता है। जो शान चक्कर है, ग्राइंडिंग व्हील है, उसमें ग्रेड किस चीज़ को सूचित करता है? ग्रेन साइज को, टाइप ऑफ अब्रेसिव को, हार्डनेस को या स्ट्रक्चर को। तो जो हमारा ग्रेड है वह पहिए की कठोरता को प्रदर्शित करता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, हार्डनेस, कठोरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्युमिनियम ऑक्साइड द्वारा बने व्हील में किन धातुओं को ग्राइंड कर सकते हैं? जो हमारा कृत्रिम एब्रेसिव है एल्युमिनियम ऑक्साइड, उसके बने हुए पहिए से हम कौन सी धातु को ग्राइंड कर सकते हैं? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है भाई। High speed steel, carbon steel, mild steel या उपरोक्त सभी। तो एल्युमिनियम ऑक्साइड के द्वारा हम high speed steel, carbon steel तथा माइल्ड स्टील तीनों को ही कर सकते हैं। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भंगुर सामग्री की ग्राइंडिंग के लिए खाली स्थान ढांचा प्रयुक्त है। जो भंगुर सामग्री होती है उसकी ग्राइंडिंग करनी है तो उसके लिए स्ट्रक्चर कैसा होगा हमारा पहिए का? सघन पहिया, खुला पहिया, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भंगुर सामग्री के लिए हमारा सघन पहिया, डेंस स्ट्रक्चर प्रयुक्त होता है। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सघन पहिया। ये जो संरचना होती है इसको नंबर से सूचित कहते हैं एक से सोलह नंबर तक। इसमें एक से आठ नंबर तक हमारी सघन संरचना होती है तथा आठ से सोलह तक हमारी खुली संरचना होती है। ये भी याद रखना है, मोस्ट क्वेश्चन है। संरचना को एक से सोलह नंबर तक सूचित कहते हैं, जिसमें एक से आठ सघन संरचना तथा आठ से सोलह खुली संरचना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्रिट आकार 600 सूचित करता है कि उसे खाली स्थान के लिए प्रयुक्त किया गया है। जो ग्रिट का आकार है पहिए का, जिसको नंबरों से प्रदर्शित किया जाता है, उसमें 600 नंबर है जो अति सूक्ष्म कण होते हैं, को किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? कोर्स ग्राइंडिंग के लिए, मीडियम ग्राइंडिंग के लिए, फाइन ग्राइंडिंग के लिए, वेरी फाइन ग्राइंडिंग के लिए। तो जो 600 नंबर कण है हमारे, वो बिल्कुल सूक्ष्म कण होते हैं, बारीक छोटे कण होते हैं, उनको बहुत महीन ग्राइंडिंग के लिए प्रयोग किया जाता है, वेरी फाइन ग्राइंडिंग के लिए। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, वेरी फाइन ग्राइंडिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, घिसाई पहिए में दरारों का पता लगाने के लिए अपनाई जाने वाली जांच है। जो ग्राइंडिंग व्हील है उसके अंदर दरार का पता लगाने के लिए हम कौन सी जांच विधि का प्रयोग करते हैं? एक्सरे जांच, रिंगिंग जांच, साबुन पानी जांच, कठोरता जांच। तो घिसाई पहिए की दरारों का पता लगाने के लिए हम एक्सरे जांच करते हैं। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एक्सरे जांच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राइंडिंग पहिए की संरचना को सामान्यतः कहा जाता है। जो ग्राइंडिंग व्हील है उसकी जो संरचना होती है उसको सामान्यतः हम क्या कहते हैं? लंबा और छोटा, सघन और खुला, भंगुर और सुदृढ़, चमकीला और पारभासक। तो जो ग्राइंडिंग व्हील की संरचना है वो हमारी सघन और खुला होती है, dense and open. B option हमारा राइट हो जाएगा, सघन और खुला। इससे पहले ही बता चुके हैं ये एक से सोलह नंबर तक होती है हमारी सघन और खुली संरचना होती है। एक से आठ नंबर तक हमारी सघन संरचना होती है और आठ से सोलह तक हमारी खुली संरचना हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राइंडर किस प्रकार का टूल होता है? जो ग्राइंडर है वह किस प्रकार का टूल है? ड्रेसिंग टूल है, माउंटिंग टूल है, कटिंग टूल है या हैंड ड्रिल है? तो ग्राइंडर हमारा कटिंग टूल है, सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राइंडिंग व्हील की ड्रेसिंग और ट्रूइंग है। जो ग्राइंडिंग व्हील होता है उसके अंदर ड्रेसिंग और ट्रूइंग क्या चीज़ है? बिल्कुल एक समान ऑपरेशन है, एक ही साज सामान से की जाती है, केवल कोर्स ग्राइंडिंग व्हीलों के लिए की जाती है, केवल फार्म ग्राइंडिंग व्हीलों के लिए की जाती है। तो ग्राइंडिंग व्हील के अंदर जो ड्रेसिंग और ट्रूइंग है वो एक ही साज सामान से की जाती है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एक ही साज सामान से की जाती है जिसका नाम है ड्रेसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लेज या लोड हुए व्हील का प्रयोग करने से प्रभाव पड़ता है। जो ग्लेजिंग व्हील है या लोडिंग व्हील है, व्हील के जो दो दोष होते हैं ग्लेजिंग वह लोडिंग। तो ग्लेजिंग या लोडिंग होने के बाद भी अगर हम व्हील का प्रयोग करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है? अधिक गर्मी उत्पन्न होती है, खराब सरफेस फिनिश आती है, व्हील के फेस और कार्य की सरफेस के बीच अत्यधिक कटिंग प्रेशर लगता है, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, व्हील की बैलेंसिंग की जाती है। जो व्हील होता है उसकी बैलेंसिंग, समान भार करना, बैलेंसिंग की जाती है। ऑप्शन है व्हील की साइडों को समांतर करने के लिए, बाहरी व्यास को बोर के संकेंद्रित बनाने के लिए, सी है व्हील के प्रत्येक पोजीशन पर एक समान भार के लिए, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो व्हील की बैलेंसिंग होती है वो व्हील की प्रत्येक पोजीशन पर एक समान भार करने के लिए की जाती है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, व्हील के प्रत्येक पोजीशन पर एक समान भार करने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्राइंडिंग व्हील की ग्लेजिंग का कारण है। जो ग्राइंडिंग व्हील होता है उसमें एक मुख्य दोष है ग्लेजिंग, उसका क्या कारण है? ऑप्शन है गेन साइज अधिक फाइन होना, व्हील का हार्ड होना, व्हील की स्पीड अधिक तेज होना, ए वह बी दोनों। तो व्हील में जो ग्लेजिंग है उसका मुख्य कारण है गेन साइज का अधिक फाइन होना तथा व्हील का हार्ड होना, ए वह बी दोनों। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, ए वह बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्षीण चक्कर में स्टॉक निष्कासन की उच्च दर के लिए प्रयुक्त आबंध है। जो हमारा बॉन्ड होता है, क्षीण चक्कर बोला है यहाँ पर ग्राइंडिंग व्हील को, ग्राइंडिंग व्हील से स्टॉक निष्कासन अधिक मात्रा में स्टॉक निष्कासन उच्च दर, मतलब अधिक मात्रा में हमें मटेरियल को काटना है ग्राइंडिंग व्हील के द्वारा, तो हम कौन सा आबंध प्रयोग करेंगे, मतलब बॉन्ड प्रयोग करेंगे, काचित आबंध, रबड़ आबंध, सिलिकेट आबंध या स्लक आबंध। तो यहाँ पर हमारा राइट हो जाएगा काचित आबंध, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा काचित आबंध, मतलब विट्रीफाई बॉन्ड, जिसको इंग्लिश में हम बोल सकते हैं विट्रीफाई बॉन्ड का प्रयोग अधिक मात्रा में धातु काटने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अपघर्षक पहिए ग्राइंडिंग व्हील के छिद्रों में धातु के कणों के फंस जाने की घटना को क्या कहा जाता है? वेरी मोस्ट क्वेश्चन है भाई, लगातार एग्जाम में पूछा जा रहा है आईटीआई व कंपटीशन एग्जाम के अंदर कि एक ग्राइंडिंग व्हील है उसके छिद्रों के अंदर धातु के कणों के फंस जाने को हम क्या कहते हैं? ड्रेसिंग, ट्रूइंग, लोडिंग या ग्लेजिंग। तो उस क्रिया को हम लोडिंग कहेंगे। यह एक ग्राइंडिंग व्हील का दोष है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, लोडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अपघर्षक पहिए की ड्रेसिंग के तहत निम्नलिखित में से किसके द्वारा फिर से पैनापन प्राप्त किया जाता है? जो अपघर्षक पहिया है उसकी ड्रेसिंग करते हैं हम, ड्रेसिंग के तहत उसमें दोबारा शार्पनेस, उसे तीक्ष्ण किनारा बनाने के लिए, अधिक तेज नुकीला बनाने के लिए ग्राइंडिंग व्हील को हम जो क्रिया कहते हैं ड्रेसिंग, तो उसमें हम किसको प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है धारदार किनारे, शार्प एज वाला हाई स्पीड स्टील का cutter, pumice stone dresser, diamond dresser, tool steel dresser. तो ग्राइंडिंग व्हील की शार्पनेस के लिए हम डायमंड ड्रेसर का प्रयोग करते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, डायमंड ड्रेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सान चक्कर के तीक्ष्ण की प्रक्रिया को कहते हैं। जो ग्राइंडिंग व्हील है उसको तीक्ष्ण करने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? ट्रूइंग, सुरेखण, ड्रेसिंग या संतुलन। तो उसे हम ड्रेसिंग कहते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। ग्राइंडिंग व्हील को तीक्ष्ण करना, शार्पनेस कहना ड्रेसिंग कहलाता है। इस प्रकार हमारे थर्टी क्वेश्चन पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। धन्यवाद।